कुकडोला, विकास के पत पर, हरियाना, मेरा हरियाना, हरियाना के 3500 गाउं में मेरा गाउं कुकडोला, आज कुकडोला बदल रहा है, जहां कभी सड़के तूटी थी, पानी भरा रहता था, कूडे के धेर लगे रहते थे, लेकिन आज वक्त बदल रहा है, अच्छे दिन आ रहे हैं आईए हम आपको फुकुडोला गाउं की नई तस्वीर दिखाते हैं और लोगों के विजहा सुनवाते हैं बवीशे की योजनाओं से अवगत कराते हैं आईए हमारे साथ चलिए अजर बताएं कि जो अभी पिछले साल के दरान सरपंच अजय कुमार जी ने जो काम किया कि आप उससे संतुष्ट हैं बिल्कुल आपके साथ से क्या क्या उन्होंने किया है भाइबन वह कर दियो जो इब तक मोट दिन करें और वह नहीं जो करें करें हैं उन्होंसे आप सब्सक्राइब करें अच्छा काम करें आप उनके संतुष्ट हैं और आप आने टाइम के अंदर क्या बदलाव चाहते हैं आपने गाउं के अंदर आने वाले टाइम में यह हैं जैसे एकदम सोच बिल्कुल सब्सक्राइब सब्सक्राइब काफी तो बैसे हो गया पाने पानी आ रहा है हर वकत और आगे आने वाले टाइम में और जो थोड़ी बहुत वह हैं पूरी करेंगे आप यह चाहते कि जो हर्याने के साड़े 6,000 गाम उसके इंदर हमारा गां सब्सक्राइब कर दिया और यह पर दाब लिया बहुत कर देए इसल और यह पर चैनला बढ़ सब्सक्राइब कर दोची है अबाल समय कर दियां का आज यह चाहिए कंढ कि अब शाब सपाई का बहुत ज्यादा ध्यान दिया हुआ है और रस्ते सारे साफ करवा दिये रस्तों में जहां भी तूट पूटती वह ठीक करवा दिये जो गली थी वह पक्की करवा दिये पाणी का भी इंतिजाम सही है और गाउं में अभी वाटिका की भी वो चल रहा है प्रोग्रेस वहां पे भी बाकी लाइट भी ठीक है लाइट की भी कोई दिक्कत नहीं है मतलब सरपंच ने कुल मिलाए बहुत अच्छा काम किया है अब उनके काम से संतुष्ट हैं आप उनको दस पर दस नमर देना चाहेंगे इस गाउं में जब से पंचयात 19-19 हर हुई है उसमें पहली बार ऐसी पंचयात बढ़िया जिसने ऐसा काम किया है सरपंच से सारा गाउं ही संतुष्ट है काम से और आगे भी बहुत से काम करवाने की उमीद है सरपंच की करवाएंगे जैसे कि आपको पता है जारा तारी को राव नर्वीर सिंग आ रहे है अपने गाउं में 24 बैड़ का सरकारी होस्पिटल की नीव दखने के लिए वह इस पंचयात के ही काम से हुआ है यह काम अन्य था पहले बहुत से सरपंच बने और बनते ही आया थे पर किसी ने कोई इस गाउं के लिए नहीं सो पंच बड़ीया काम हो रहा है तो कैसे लिखे जाते थे इस प्रदी पर देशान थे पहले यहां से पूरे गाउं को डूंगे पूरा बाहर लिया कि आपता हो तो पुरा दिन आपके सीमें लग जाता अब यह सरपंची ने जो ट्रेक्टलाइशा आपको काफी काम अच्छा सबाइय अच्छी हो रही है जाल shipping अग sponge में अख जिक आप रिपर करने के लिए झाएं पिछली एक साल के दौरान काफी आपने काम करें पिछली पंचाद में बड़ी प्रिशानी थी इस पंचाद ने बहुत अच्छे कार्ये किये सारे गाहं के जो राष्टे हैं उनको बिल्कुल अच्छी तरीके से हाई वे जोड़ दिया है घंडे की अन्य है में बड़ा ही अच्छा काम काम हमारी पंचे इसे ने किया एल्ग फ्रॉजए में रहे प्रॉजए सब्सक्राण के लिए पंचाइट ने वास्ता में इतना अच्छा काम किया है एक महीने के अंदर ही कि हमें वास्ता में बड़ी पंचाइट नाज फक्र है और अभी भी तीन-चार दगेव पर लगातार काम ऐसे जा रही है युद्शतर पर पढ़ाई के छेतर में भी पंचाइट ने बहुत होगे अपने प्राइमर्य स्कूल को बार बार जो देख वागिये जरर हेल्थ हेटेतर में भी बड़ा अच्छा साणक किया है वहां पर अपने प्राइमर्यमर्य फैन्टर उसको हर तोरे कि सुपिदम और रकिये या है उनको भी पूरी तरी के से ठयब पूरी साहिता पंचयाट कर रही है हर तरीके से और किसी परकार की कोई तरह परिशानी नहीं है इसके साथ 766 में बहुत बड़ा कदम जो पंचयाट में लिया है कि गाम में एक इंजरिंग को लिग्स फुलवाने के लिए अपना जी जान लगा हुआ है और उसके लिए दो ती फाइदा देगा गाम के विकास को जो है उचरम सीमा पर पहुंचाएगा वास्तम में जो हमारी जो पंचयाट है वह बहुत ही अच्छा कारी कर रही है और हम उनके बड़ी आभारी हैं सारा गाम जो है पंचयाट के साथ गाहों की गलियों में डस्ट्वीन कूड़ा वाले पानी की विष्टा करवाई है जगह जगह पर कूड़े वाले बहुत गंद थी सारी साथ सफाई करवा के और यहां पर चार दिवारी करवाई है और बड़ी हां काम करवा अब उनके काम से संतुष्ट है उनके काम से बहुत खुशी हो रही है कि जो ऐसा सरवन समय मिला तुन ने जब से बसे बने तब सब्सक्राइब काहई कर रहे हैं तब से उनने गाहों के लिए इतने विकास कारी किया है कि चाहरों सड़के स्ट्रीट लाइट और यहां चार जाते हैं लेकिन टीक मोले पांच ही है पूरा गाउं यह चोटा सा हेल सेंटर है पहले था यहां ना कोई पानी की स्रीटा थी और बाथरूम भी बनवाया है लेड़ी जो भार जाती थी वाथरूम करने के लिए कि तो अभी पिछे जो सरपंस था उसमें लेटिंग की तद स्विधा करवा थी तक त्रायलेट की ना में पानी की स्विधा है जाना चाहूंगा कि जब कई बाद आसा तक गवाव में बीमारी हो जाती है तो आपको पूरी अविलेबल होती है या आपको कमी पढ़ जाती कोई ऑक्सिजन कोई कुछ भी नहीं है तो आप यह चाहत देगी है अमारे सरपंस आप अजय कुमार जी अनरे टाइम पर इस सब चीजें आपके लिए आपके लिए करें आपके लिए करें अबलेबल हो तो अच्छा है हम कासन बेजते हैं अब कासन है गुडगामा है कासन इतनी स्विधा नियां सीजेरियन पेशेंट है ओपरेशन से डिलीवरिया होती है अब कहां से रोके हैं अब बुलेंस आती है इतनी देर में देलीवरी हो जाती है लेबर पेशेंटर सारे दिन काम करते हैं अब बई जो गाओं के हाई-फाइलोगों तो अपने खुद के व सब्सक्राइब हो जाती है तो हमें एक हमारे गाओं में एक एक एंबिलेंस निजिए है इस इस कंडिशन के अंदर जल से दित लोगों से विधाई प्राप्त करावा सेगी है पचीज को करवाया दियो अभी देख लो 35 बाइप चीज को है और यह कुदी करनो लब हो सब्सक्राइब करेंगे अभी तक जो भी कारी हुए है रास्ते के बिजली के पानी के और सफाई की यह तो गाओं की मूर्भू सुईता है यह काफी दिन पहले पूरी हो जानी चाहिए जो कि अभी हुई है हमारे गाओं में अभी भी हम देख रहे थे कि कुछ औरते पानी स से लेके आती दूसरे गाओं से जाजा के तो हमने सुचारू रूप से पानी की सुईदत उनको मुहया कर आई आज गाओं पूरा हमें हिंदी में कहते हैं ही इंडी बोलते हैं कि वह इंडी फ्री गाम हो गया है कोई भी औरत आपको गाओं में पानी सर पे ले जाती भी नह सिंगल गली हमारे गाम कच्छी नहीं है उसके बाद में हमने कुछ सिख्षा पर भी जोर दिया है मिटी के तहत उनके सी एसर स्कीम के तहत हमने कुछ कारिये उन से करवाए हैं सिख्षा के छेतर में घंगाओं के प्राइमरी स्कूल में 6-12 की वो कोचिंग क्लासिज लेते ह स्याम को 5 बजे से 6 बजे तो यह हमने सिख्षा के छेतर में एक कदम उठाया है बाकी स्वास्त के छेतर में जी जगहें पर हम खड़ें इसको आप करीवन दो महीने तीन महीने पहले देखते थे काफी यहां पर गंदकी थी पेड़ खड़े थे छोटे-छोटे सूर घूमत हुआ कर gel दो करें के गवर्मेंट को अवर बेल्डिंग में भी गवर्मेंट पिसाहिता करें गे पंचायित की तरफ से जितनी भी हम आरे पास में रासीinter पंचायद मोहिया करा के और सरकार को गोर्मेंट बिल्डिंग बनाने में हमारे पांच गाओं का समुवे पच गाओं इसे बोलते हैं तो चार गाओं हमारे साइड में हैं और काफी इससे नजदीक में बागन की खेड की गाओं भी आर्मी एरिया है इदर में पावर ग्रेड तो यह सब गाओं हमारे इसी हेल्थ सेंटर से जुड़े हुए है तो इसमें किसी अच्छी तरह की सुविधा है नहीं नहीं कोई एंबूलेंस है नहीं कोई ऐसा डॉक्टर होता है नहीं होस्पिटल में यह जो भी पीएस्सी बनी हुए है इसमें कोई बैड है कि किसी को को युफचार मिल जाए तो हम कोशिज करेंगे कि सभी को हमारे काफी सारी चीजे पाइब लाइन में हैं जैसे एक इंजिनरी को लीजे जो हरियान गवर्मेंट बना के दे रही है तो उसके लिए हम कारिये हर रोज करने जमीन का मेजर्मेंट लेवलिंग पीड़ली डिपार् उनको हर चीज मोहिया कर रहा हु पेपर सब कुछ हम कंप्लीट कर चुके और मेभी वो काम हमारा जून जैनिया फेमे स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद में कुछ और भी कारिये हैं जो हमें फ्यूचर के लिए प्लैन करके चलने हैं जैसे कि हमारे हैं एक पैदल पारपत ह पाइपलाइन में वो एसी साव को हम दिखा चुके हैं पीड़ली ओले को वो हमारी मांग मुख्य मंत्री तक जा चुकी है उसके अलावा फिर हमारा कुछ जो जल के स्रोत नीचे जा रहे उनके बारे में सोचा है हमने कि हम रेन हर्वेस्टिंग सिस्टम कराएं तो एक रेन आने पुरानिक जोहोड है जैसे नईया वाला जोहोड बोलते हैं उसके आगे हमारा बड़ा जोड है एक छोटा जोड है तो जो जोहोड है उनको भी हमें पुनर्जीवित करना है उनमें पानी के लिए हम ट्यूवेल लगवा रहे हैं मेरे आपी ठीजिकल हैल्ट डिपाट इसको आगे भी ले जा चुके हैं और उसका हमने कदम अपनी तरफ से उठाया है कि हम एक अपने गाउं की अलग से पी डबलुडी रोड बनवाना चाह रहे हैं तो वो रोड जब हमारा बनके त्यार हो जाएगा वो रोड हमारे गाउं के जो कच्छा रास्ता है वहां से ज जाके और ने चेट से टाच होते हो रिवाडी जा सकता है इसको गुडगावा की तरफ जाना वो अंडर पास के नीचे से गुडगावा जा सकता है तो हमारे यातायात के साथ काफी सुगम हो जाएंगे दूर गटना एक कम हो जाएगी और हम जो केम पी का एकी जो लीच्व सामिल करा दूँ और विकास की गतीव को अगरशर चलाए रखें वागी अपने गाउं के लिए हैं कि मैं अपने गाउं को 2016 के एंड तक आदरस गाउं की लिस्ट में सामिल करा दूं और उन गाउं को भी यही सुब कामना देता हूं कि वह भी आदरस गाउं की लि झाल झाल